सत्रह जून शनिवार को रात दस बजकर छप्पन मिनट बजे शनि ग्रह कुंभ में वक्री होगा। इस दिन से शनि की उल्टी चाल शुरू हो रही है। सत्रह जून से तीन नवंबर दो हज़ार तेईस की देर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक शनि वक्री हैं। उसके बाद से वे मार्गी होंगे। ग्रह जब वक्री होते हैं तो वे नकारात्मक फल देते हैं। वक्री शनि के कारण कुछ राशियों को लाभ होगा तो कुछ को अशुभ प्रभाव देखने को मिल सकता है। और इन सब से बचने के लिए हम आपको शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको कुछ उपाय भी बताएंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर आपको अपनी राशि के बारे में जानना है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। शनि के वक्री होने से आपकी इनकम के स्रोत में वृद्धि होगी, आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा, नौकरी पेशा लोगों को नई जिम्मेदारी मिल सकती है। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता के लिए अधिक मेहनत करना होगा। अब है वृष राशि। इसमें शनि की उल्टी चाल के कारण काम का बोझ बढ़ेगा, जिससे तनाव और थकान हावी रहेगा। आप कोई नई गाड़ी भी खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी विवाद का हल निकलेगा। परिजनों की सेहत का ध्यान रखें और इन सब के बाद आपको शनिदेव की आरती भी करनी होगी। अब है मिथुन राशि। मिथुन शनि के कारण आपको विदेश में रहने या फिर बड़ी कंपनी में काम करने का सपना पूरा हो सकता है। सामाजिक कार्यों और धार्मिक गतिविधियों में शामिल होंगे। यात्रा लाभदायक होगी। कार्य और फैसले की सराहना होगी और आपका जो भी सपना है वो भी जल्द पूरा होगा। अब ये जो राशि है उसमें शायद आपके साथ कुछ अशुभ हो सकता है। कर्क, इसमें शनि की उल्टी चाल आपको परेशान कर सकती है। वर्क प्लेस पर साजिश का शिकार हो सकते हैं। सेहत भी खराब हो सकती है। वाद विवाद से दूर रहें। प्रॉपर्टी का मामला पेचीदा हो सकता है और शायद आपको कुछ अशुभ समाचार भी मिल सकते हैं। सिंह, वक्री शनि का प्रभाव नकारात्मक हो सकता है। काम अटक सकते हैं और दाम्पत्य जीवन में कटुता आ सकती है। इस समय में आप कोई भी काम साझेदारी में न करें। शादी की बात अभी पक्की होने में समय लगेगा और हो सकता है कि जल्द ही आपको कुछ शुभ समाचार मिले। ये जो राशि है उसमें आपको बहुत से शुभ समाचार मिल सकते हैं। तुला, वक्री शनि आपके लिए मिलेजुले परिणाम दे सकते हैं। लव लाइफ में परेशानी हो सकती है, जिसके कारण लव मैरिज में रुकावट आ सकती है। हालांकि बिजनेस और नौकरी के लिए समय अनुकूल है। करियर में उन्नति होगी। वृश्चिक, शनि की उल्टी चाल आपके जीवन पर मिलाजुला असर डाल सकती है। प्रॉपर्टी विवाद हल हो सकता है और सरकारी काम पाने के लिए समय अनुकूल रहेगा, लेकिन हर काम को धैर्य के साथ करना होगा। उतावलेपन से काम खराब होगा। इस राशि वालों को लाभ ही लाभ हो सकता है। धनु, इसमें शनि के वक्री होने से आपको लाभ हो सकता है।
साहस और पराक्रम के बल पर हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी। विदेश यात्रा पर जाने का योग है। कठिन हालात में भी आप धैर्य से काम लेंगे और सफल रहेंगे और आपको जल्द ही कुछ शुभ समाचार भी मिल सकते हैं। मकर राशि, इसमें शनि की उल्टी चाल से आपको धन लाभ हो सकता है। जो रुपए आपके अटके हुए हैं वे वापस मिल सकते हैं। इससे आर्थिक पक्ष मजबूत होने की उम्मीद है। बिजनेस में फायदे की स्थिति रहेगी। बेवजह किसी विवाद में न पड़े और शनिदेव की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। कुंभ, वक्री शनि का असर आपके धन क्षेत्र पर होगा क्योंकि आपकी फिजूल खर्ची के कारण आर्थिक पक्ष कमजोर हो सकता है। बिजनेस में मुनाफा होगा और नौकरी पेशा लोगों के लिए समय अनुकूल होगा। क्रोध से काम खराब होगा, इसलिए ज्यादा क्रोध ना करें। अब ये जो आखिरी राशि है उसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि जिन राशि वालों को अशुभ प्रभाव देखने को मिल सकता है, तो हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिससे आप शनिदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। शनिदेव की कृपा पाने के लिए हर शनिवार के दिन तेल का दान करना शुभ होगा। शनिदेव को सरसों के तेल से अभिषेक करें और नीला फूल चढ़ाएं। शनिदेव की शुभ छाया के लिए काले तिल का दान करें और शनिदेव को अर्पित करें। ऊषम शनैश्चराय नम मंत्र का जप करें। शनि चालीसा के पाठ के साथ हनुमान चालीसा का भी पाठ करना लाभकारी माना जाता है। गरीबों और असहायों को जूते चप्पल, तेल, काले तिल, काला कंबल, नीले कपड़े का दान करें। चलिए अब हम बात करते हैं मीन राशि की। इसमें शनि की उल्टी चाल आपको सतर्क करने वाली है। कोई भी फैसला जल्दीबाजी में करने से हानि हो सकती है। वाहन सावधान होकर जलाएं, नहीं तो दुर्घटना हो सकती है। इस समय किसी को रुपए उधार न दें, वह धन अटक सकता है। सेहत का ध्यान रखें।